तो आज हम समझेंगे कि options क्या होते हैं। देखिए, अब डेरिवेटिव का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। डेरिवेटिव में क्या था कि एक हमारी अंडरलाइन एसेट होती थी और उसी के बेसिस पे हमें contract करते थे, ठीक है। options में भी क्या होता है, options में भी हमारे पास contract होते हैं, मतलब हम contract करते हैं, बट उस contract में एक एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारे पास एक स्पेशल राइट देती है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है, देखिए सपोज that मान लेते हैं कि आपको एक मकान पसंद आया और अभी आपके पास पैसे नहीं है, ठीक है, अभी आपके पास अमाउंट है बट इनफ अमाउंट नहीं है। मान लेते हैं कि इस घर की कीमत है दस लाख रुपए और अभी आपके पास दो लाख रुपए हैं। तो आपने तो आप इस मकान के मालिक के पास गए और आपने उनसे कहा कि ये मकान मैं ख़रीदना चाहता हूँ, बट मैं पूरी पेमेंट आपको छः महीने बाद दूंगा, अभी मेरे पास दो लाख रुपए हैं, आप दो लाख रुपए ले लीजिए। तो हो सकता है कि यहाँ पर इस मकान का जो आ, मालिक है वो इस contract के लिए वो हाँ कर दे या फिर वो मना कर दे। अगर उसने हाँ कहा तो ध्यान रहे, अगर उसने हाँ कहा तो उसका मतलब ये है कि हाँ कि contract में लिखा होगा कि छः महीने बाद अगर आपने पेमेंट दी, अगर आपने पूरी पेमेंट दे दी, ठीक है, दो लाख रुपए तो आपने दिए अपने एडवांस एज आपने एज एडवांस दे दिए, बट अगर छः महीने बाद अगर आपने बाकी पेमेंट दी आठ लाख रुपए तो आप तो ये घर वो आपको ही बेचेगा, है ना, उस contract में साफ साफ लिखा हुआ है। बट अगर आपने पेमेंट नहीं करी तो फिर ये जो दो लाख रुपए है ये आपके डूब जाएंगे, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर उसके लिए उसके लिए ये कंपलसरी है कि जब आप उसको पूरी पेमेंट करेंगे तो उसको मकान बेचना पड़ेगा। बट यहाँ पर जब आपने दो लाख रुपए दिए तो अब आपको ये राइट मिल गया कि आप चाहो तो छः महीने बाद मकान खरीदो या फिर ना खरीदो, वो आपको फोर्स नहीं कर सकता। हाँ, बट एक चीज़ होगी कि आपके दो लाख रुपए डूब जाएंगे। इसी तरीके से आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि आपको आपको कोई चीज़ पसंद है, बट आपको ये लग रहा है कि हाँ कि फ्यूचर में जो उसका प्राइस है ना वो गिर सकता है, ठीक है, मतलब आपको ये लग रहा है कि हाँ फ्यूचर में प्राइस बढ़ेगा, बट एक चांस ये भी है कि उसमें फ्यूचर में उसका प्राइस गिर जाए। ऐसा कई बार ऐसा होता है ना कि सपोज that मान लीजिए एक एक लैंड है जो आपको बहुत पसंद है, एक ज़मीन है जो आपको बहुत पसंद है, और ऐसी एक न्यूज़ आई है कि हाँ कि उसके आसपास से हाईवे निकलेगा, तो हाईवे की वजह से उसके प्राइस और बढ़ जाएंगे, बट यहाँ पे कंफर्म भी नहीं है आप।
ठीक है, और अभी उसका प्राइस है वन लाख रुपीज़, और अगर हाईवे निकला तो उसका प्राइस दस लाख रुपये हो जाएगा। तो उस ज़मीन का जो मालिक है, आप उसके पास गए, आपने कहा कि देखिए आप मुझसे काम कीजिए, आप मुझसे बीस हज़ार रुपये ले लीजिए। देखिए इस लैंड की कीमत है एक लाख रुपये, आप बीस हज़ार रुपये ले लीजिए, तीन महीने बाद मैं आपको पेमेंट कर दूंगा पूरी, है ना। और तीन महीने बाद आपको पता भी चल जाएगा कि उसके आसपास से हाईवे निकलेगा फिर नहीं, और आपने उस ज़मीन के मालिक के साथ आपने कर लिया contract. तो ये मालिक, तो उस ज़मीन का जो मालिक है उसके लिए कंपलसरी है कि तीन महीने बाद जब आप उसको पेमेंट दोगे तो उसे ख़रीदना पड़ेगा, मतलब सॉरी उसे बेचना पड़ेगा। बट ये आपके लिए कंपलसरी नहीं है कि आप तीन महीने बाद उससे आप ख़रीदो ही ख़रीदो। हाँ, अगर आप नहीं ख़रीदोगे तो आपको बीस हज़ार का लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो options में भी यही होता है, options में भी यही होता है। एक हमारी अंडरलाइन एसेट होती है, जैसे यहाँ पे लैंड थी, तो उस लैंड के बेसिस पे हमने क्या करा, हमने contract करा था, ठीक है। तो options क्या करता है, options ने हाँ एक राइट देता है। तो उसकी जो एक बार डेफिनेशन है वो पढ़ लेते हैं। ऑप्शन, तो उसकी डेफिनेशन एक बार हम पढ़ लेते हैं। Options give the buyer a right but not an obligation to buy और sell an asset in future, ठीक है। तो options क्या करता है, बायर को एक राइट देता है ताकि वो फ्यूचर में किसी एसेट को खरीद या बेच सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब ध्यान समझिए कि जब हम options खरीदते हैं ना, तो मतलब हम एक एग्रीमेंट हम बाय कर रहे हैं। अब हो सकता है उस एग्रीमेंट में ये लिखा हो कि मैं इस चीज़ को फ्यूचर में बेच सकता हूँ या फिर मैं ख़रीद सकता हूँ। देखिए जैसे हमने जो एग्जांपल लिया था उसमें यह था कि आ, हमने क्या करा था, हमने किसान को या फिर जिसका लैंड था, ठीक है, जब हमने उसके बीच में contract करा तो हम हमने एक ऑप्शन ख़रीदा था कि ठीक है, और उस ऑप्शन में ये था कि हमें एक राइट मिल रहा था कि हम फ्यूचर में उस लैंड को ख़रीद सकते हैं। बट हो सकता है कि हम दूसरी तरफ हों, दूसरी तरफ मतलब इस ज़मीन के मालिक। अब हमें लगता है कि हाँ कि फ्यूचर में तो यार इसका प्राइस कम होगा ही होगा, ठीक है ना। तो उस केस में क्या होगा कि अब अगर हमें ये चीज़ पता है बट हम हमें पूरी फुल तरीके से नहीं कर सकते हैं, बट यहाँ पे हमने एक अंदाज़ा लिया है, तो उस केस में क्या होगा कि अब अगर फ्यूचर में प्राइस गिरेगा तो फिर ये जो पर्सन है वो तो वो, वो तो फिर इसको ख़रीदेगा ही नहीं, तो जो दो लाख रुपए था वो हमारा क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। तो options में जब हम options खरीदते हैं तो यहाँ पर हम दोनों तरफ से हम खेल सकते हैं, ठीक है।
Options are of two types. हाँ, ऑप्शन दो तरीके के होते हैं, एक होता है कॉल्स ऑप्शंस और एक होता है पुट ऑप्शन। अब अगर हम बात करें कॉल ऑप्शन, तो कॉल ऑप्शन हमें क्या देता है? Calls give the buyer the right. तो कॉल्स क्या करता है, वो बायर को एक राइट देता है, ठीक है, लेकिन कोई ऑब्लिगेशन नहीं देता है, ठीक है। ऑब्लिगेशन मतलब कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको काम करना ही पड़ेगा। To buy a given quantity of underlying asset, ठीक है। तो कॉल क्या करता है, कॉल हम बायर को एक राइट देता है, ठीक है, मतलब कोई ऑब्लिगेशन नहीं देता है कि एक सर्टेन क्वांटिटी एक अंडरलाइन असेट की आप खरीद सकते हो at a given price on और बिफोर गिवन फर्दर डेट, ठीक है। अब समझिए जैसे कि फ्यूचर में आ, मैंने क्या करा, अब मैंने क्या करा, मैंने कॉल ऑप्शन का मैंने ख़रीद लिया, कॉल ऑप्शन कॉल ऑप्शन मैंने ख़रीदा कि हाँ कि आ, मैं गया एक, एक, एक पर्सन के पास और मुझे उसका लैंड अच्छा लगा, ठीक है, मैंने कहा चलिए यार इससे ना कॉल ऑप्शन ख़रीद लेते हैं। तो उससे क्या होगा कि मेरे पास ये राइट होगा कि फ्यूचर में इसकी जो अंडरलाइन एसेट है यानी कि लैंड जो है, ठीक है, फ्यूचर में मैं ख़रीद सकता हूँ एक प्राइस पर, वो प्राइस हम दोनों मिलकर डिसाइड करेंगे, ठीक है, हम दोनों मिलकर डिसाइड करेंगे फ्यूचर में, मतलब जो टाइम पीरियड होगा वो भी हम लोग मिलकर डिसाइड करेंगे, ठीक है, दो महीने बाद, तीन महीने बाद, छः महीने बाद, और उसकी क्वांटिटी भी फिक्स होगी और प्राइस भी फिक्स होगा, ठीक है, इस प्राइस, इस पर्टिकुलर प्राइस पे। तो कॉल ऑप्शन में ये होता है। तो उससे क्या होगा कि कॉल ऑप्शन से मुझे राइट मिल जाएगा कि हाँ मैं फ्यूचर में ख़रीद सकता हूँ, मतलब ख़रीद भी सकता हूँ और नहीं भी ख़रीद सकता हूँ, मेरे लिए मेरे, मुझे कोई ज़बरदस्ती नहीं होगी, ठीक है, मेरे लिए। हाँ, लेकिन अगर मैं पुट ऑप्शन, ठीक है, अगर मैं पुट ऑप्शन ख़रीदता हूँ, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, तो उसमें मुझे राइट मिल जाएगा लेकिन कोई ऑब्लिगेशन नहीं होगी। Put option give give the buyer the right but not obligation to sell a given quantity of underlying asset at a given price, ठीक है। तो इसमें भी क्या होगा, इसमें भी आपको एक राइट मिलेगा लेकिन एक ऑब्लिगेशन नहीं कि हाँ पे आपको सेल करना ही करना है, मतलब ज़रूरी नहीं है कि हाँ कि आप बाहर की तरफ से, देखिए यहाँ पे ध्यान समझिए, हम खरीद रहे हैं contract ही, बस उसका नेचर अलग हो गया है। खरीद रहे हम contract, बस उसका नेचर अलग हो गया है। एक पहले वो पुट था, अब वो हो गया, पहले वो कॉल था, अब वो पुट हो गया है। तो दोनों में हमको राइट ही मिल रहा है, दोनों में हमको राइट ही मिल रहा है। The two types of exchange derivatives instruments are future and option. हाँ, तो डेरिवेटिव जो इंस्ट्रूमेंट है वो दो तरीके के, एक फ्यूचर है और एक ऑप्शन है। तो जिस तरीके से फ्यूचर में फ्यूचर contract में क्वांटिटी वगैरह फिक्स होती है, प्राइस वगैरह फिक्स होता है, उसी तरीके से ऑप्शन में भी आ, जो क्वांटिटी और जो प्राइस होते हैं वो फिक्स होते हैं।
हाँ, बस ऑप्शन जो है थोड़ा सा आपको घुमा रहा होगा कि अच्छा ये मतलब call call option, put option, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों को हम खरीद रहे हैं तो इसका मतलब ये है। देखिए अब माइंड में ही चल रहा होगा कि हाँ कि मैंने पुट ऑप्शन ख़रीदा, कॉल ऑप्शन ख़रीदा, तो मतलब मैं फ्यूचर में कोई चीज़ में ख़रीद सकता हूँ। नहीं, देखिए ध्यान समझिए, अब मैं जैसे मान लीजिए मैंने कॉल ऑप्शन ख़रीदा, ठीक है, तो मतलब फ्यूचर में, ठीक है, मैं फ्यूचर में कोई चीज़ में बाय कर सकता हूँ, कोई चीज़ में बाय कर सकता हूँ, ठीक है, लेकिन मेरे लिए ऑप्शन होगा, मैं चाहे ख़रीदूँ चाहे मैं ना ख़रीदूँ। और पुट ऑप्शन में क्या होगा कि फ्यूचर में मैं किसी चीज़ को सेल कर सकता हूँ, बट वहाँ पर भी मेरे पास ऑप्शन होगा, मैं चाहे सेल करूँ चाहे सेल ना करूँ, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिए बस। तो यहाँ पर जो हमारी अंडरलाइन एसेट हो, होती है ना, वो स्टॉक हो सकती है, या फिर कोई इंडेक्स हो सकता है, या फिर करेंसी हो सकती है, या फिर कमोडिटी हो सकती है। कमोडिटी मतलब जैसे गोल्ड, सिल्वर वगैरह, ये सारी चीज़ें। Apart from these indices, trading on VIX volatility index were was permitted, ठीक है। तो हाँ, इस इंडेक्स के बारे में ना आपको थोड़ा सा जानकारी इकट्ठा करनी पड़ेगी, ठीक है, कि ये विक्स एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है, क्योंकि ये, ये बताता है कि आ, मार्केट कितना वॉलेटाइल है, ठीक है, तो इसको आपको ज़रूर समझना पड़ेगा। अब नेक्स्ट हमारा index futures and options. Currently in, uh, currently in the Indian markets, future and options contract are available for trading on the blue chip indices, ठीक है, मतलब अगर हम बात करें राइट नाउ, अगर इंडियन मार्केट में बात करें तो जो फ्यूचर एंड ऑप्शन जो कॉन्ट्रैक्ट है, हाँ वो अवेलेबल है, आप उसको खरीद बेच सकते हो, but on blue chip indices पे, ठीक है। मतलब ब्लू चिप इंडिसेस का मतलब क्या है, देखिए कंपनी ना तीन टाइप की होती हैं, अगर उनकी मार्केट वैल्यू के हिसाब से अगर उनको कंपैरिजन करें तो एक होती है लार्ज कैप। लार्ज कैप मतलब, मतलब काफ़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, मैच्योर कंपनीज, तो लार्ज कैप कंपनीज को हम ब्लू कैप कंपनीज भी बोल सकते हैं। फिर आती है स्मॉल, फिर आती है मिड कैप, ठीक है, उससे छोटी, फिर आती है स्मॉल कैप। तो अभी जो हमारा, अ, बात करें अगर इंडियन मार्केट में तो फ्यूचर एंड options अवेलेबल हैं, ठीक है, वो है, लेकिन वो अवेलेबल है ब्लू चिप इंडिसेस में। इंडिसेस मतलब इंडेक्स, ठीक है, तो जो ब्लू चिप के जो इंडेक्स हैं जैसे कि निफ्टी फिफ्टी हो गया, सेंसेक्स हो गया, तो उनमें अवेलेबल है, ठीक है, अ, मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शन के contracts. B S E Sensex, N N and N S E Nifty fifty, sectoral indices of banks, P S U etcetera. तो ये, तो इन सारे इंडिसेस में आपको ट्रेडिंग करने को मिल जाएगा, किसमें, फ्यूचर, फ्यूचर और options में।
अब जैसे हमको पता कि देखो फ्यूचर एंड ऑप्शन क्या होता है, contract होता है जो कि एक अंडरलाइन एसेट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ इक्विटी की, ठीक है, कि अगर जैसे मुझे अगर इक्विटी में ट्रेडिंग करनी है, मतलब इक्विटी की फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करनी है, तो उसके कौन कौन से इंडिसेस तो, तो ये है, ठीक है। Index option contract, contracts are available for one week, one month, two month, three month and three years expiry cycle. हाँ, अब देखिए, अब contract है, अब contract है तो उसका कुछ ना कुछ टाइम पीरियड भी होता है। तो यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह है ना, वो वन वीक के लिए भी अवेलेबल हैं, वन मंथ के लिए भी हैं, टू मंथ के लिए भी हैं, थ्री मंथ के लिए भी हैं, तीन साल के लिए भी हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ पर ना एक एक्सपायरी साइकिल चलता है कि एक पर्टिकुलर डेट के बाद ये जो contract है वो एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है। सपोज that अगर मैंने वन मंथ का लिया है, मैंने, मैंने वन मंथ का contract लिया है, बाय करा मैंने, तो वन मंथ के बाद क्या होगा, वो contract एक्सपायर हो जाएगा। तो फिर आपको उसको आपको उसको दोबारा से, मतलब या तो आप उसको चाहो कंटिन्यू करो आगे भी नेक्स्ट मंथ भी, ठीक है, या फिर उसको आप कहते हैं सेल कर दो या फिर बाय कर लो। तो इस तरीके से आपको आप कर सकते हो इसको, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो साइकिल पीरियड वो भी समझ में आ गया। देखिए यहाँ पर ना आप, आप सिर्फ ओवरव्यू ले रहे हैं। देखिए यहाँ पर ना अभी हम एक ओवरव्यू समझ रहे हैं, ठीक है। Weekly options are the exchange traded options based on a stock और an index with shorter majority of one और मोर वीक्स, ठीक है। तो जो वीकली जो options होते हैं ना, वो स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड होते रहते हैं, बट वहाँ पे जो टाइम पीरियड होता है ना वो कम होता है, मतलब आमतौर पे आपको एक या फिर दो हफ्ते तक का मिलता है। The three year option contract are referred to as long term option contract, ठीक है। हाँ, जो तीन साल के जो ऑप्शन contract होते हैं वो उन्हें बोल सकते हैं कि हाँ कि वो एक लॉन्ग टर्म ऑप्शन contract होते हैं। All option contracts expire on the last Thursday of the expiry month and have minimum of three month expiry cycle. तो जितने भी ऑप्शन contracts होते हैं ना, वो थर्सडे को वो एक्सपायर हो जाता है। हर महीने की, हर महीने के जो थर्सडे आता है उस, उस टाइम पर वो एक्सपायर हो जाते हैं, ठीक है। और have minimum three month expiry cycle except long term contract. और इनका जो एक्सपायरी साइकिल होता है ना, वो, वो सिर्फ तुम, सिर्फ तीन महीने का होता है मैक्सिमम।
एक्सपायरी साइकिल जो होता है वो, सिर्फ तीन महीने का होता है बस, उसके बाद फिर वो, लेकिन सिर्फ एक को छोड़ के, जो लॉन्ग टर्म ऑप्शन contract होते हैं उनको छोड़ के। अब ये थोड़ा सा आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि अच्छा ये एक्सपायरी साइकिल है क्या। देखिए मेरे कहने का मतलब क्या है कि एक contract को ना आप अगले महीने भी उसको आप कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। मतलब आपने आ, इस महीने था, आपने इस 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 महीने आपने contract करा, उस महीने को आपने अगले महीने भी कर लिया, फिर अगले महीने भी, तो मतलब तीन महीने तक कर सकते हो, उसके बाद नहीं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या आता है वो वो contract फिर एक्सपायर हो जाता है। लेकिन बात करें अगर लॉन्ग टर्म contract की अगर हम बात करें, मतलब लॉन्ग टर्म ऑप्शन contract की बात करें, तो उनमें ये चीज़ नहीं होती है। In case the last Thursday is a trading holiday, मान लेते हैं कि महीने का जो हमारा लास्ट थर्सडे था उस दिन कोई छुट्टी हो गई, ठीक है, उस दिन क्या होगा फिर, the contracts expires on the previous trading day, तो जो contract होगा वो उससे पहले वाले दिन वो एक्सपायर हो जाएगा। सपोज दैट मान लेते हैं कि कल होली है, ठीक है, और कल लास्ट थर्सडे भी है मंथ का, तो उस टाइम पे क्या होगा कि उससे एक दिन पहले यानी कि आज के दिन वो जो ऑप्शन contract होगा वो एक्सपायर हो जाएगा। A new contract is introduced on the next trading day, और एक नया ऑप्शन contract आपको आपको मिल जाएगा, ठीक है, अगले दिन। On expiry of weekly contract the next weekly contract on rolling basis is introduced, ठीक है। तो जो on expiring of weekly contract, अब देखिए कुछ कुछ contract ऐसे होते हैं जो वीकली एक्सपायर हो जाते हैं, ठीक है। तो जब वो नया, तो जो नेक्स्ट वीक जो आएगा तो उसके उस <clears throat> उस टाइम पे क्या हो जाएगा, वो contract रोल रोल हो जाएगा, ठीक है। रोल मतलब कि अच्छा आ, मतलब अभी वो इस इस हफ्ते चल रहा था, अब वो नेक्स्ट नेक्स्ट वीक भी चलेगा वो। तो आई थिंक ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी।